नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे मीन राशि का मार्च 2023 का संपूर्ण राशिफल। कैसे होंगे ग्रह योग, कैसे होंगे ग्रहों के राशांतर और वो आपके राशि पर किस प्रकार से प्रभाव करने वाले हैं, कौन से निर्णय आपको लेने हैं, कौन से निर्णय आपको टालने हैं, आपके जीवन का ऐसा कौन सा क्षेत्र है जो कि सबसे ज्यादा प्रभावित होने वाला है, सभी के बारे में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष राशि से लेकर Meen राशि तक की जो सभी बारह राशियां हैं, इन सभी बारह राशियों का मार्च 2023 का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर वीडियो अपलोड हो चुके हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे Meen राशि के बारे में। सबसे पहले हम चर्चा करेंगे रवि ग्रह के बारे में, यानी कि सूर्य। अब ये जो सूर्य ग्रह है, ये सूर्य ग्रह आपका षष्ठेश है, जो कि आप ही के राशि, आप ही के व्यय भाव में भ्रमण कर रहा है और दिनांक सत्रह तारीख के बाद यह जो रवि है वो आप ही के राशि में भ्रमण करेगा। तो यहाँ पर आपने देखा होगा कि पिछले करीबन दस पंद्रह दिनों में स्ट्रेस टेंशन थोड़ा सा ज्यादा चल रहा है और वो भी आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड। तो ये जो बातें हैं वो इस महीने में, मतलब मार्च महीने में भी चलेगी करीबन सत्रह अठारह तारीख तक। उसके बाद उसमें धीरे धीरे बदलाव आना शुरू हो जाएगा और आपके व्यक्तित्व में भी वो बदलाव है वो देखा जाएगा। आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। उसी प्रकार आपकी जो एबिलिटी है, आपकी जो एक्टिवनेस है, हालांकि वैसे देखा जाए तो आपकी जो राशि है वो एक्टिवनेस में थोड़ी सी कम होती है, थोड़ा सा लेजीनेस आप में देखा जाता, देखा जा सकता है। लेकिन अठारह उन्नीस तारीख के बाद का जो समय है उसमें आप बहुत ज़्यादा एक्टिव दिखाई दोगे। जो भी काम है वो आपके पूरे होते हुए नजर आएंगे। तो ये जो, ये जो रवि का जो भ्रमण होगा आपके व्यय भाव से आपके राशि में, वो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी साबित होगा। खास करके आपके जो भी महत्वपूर्ण काम है जो कि नहीं हो रहे हैं, जिसकी वजह से स्ट्रेस टेंशन आ रहा है, वो जो बातें हैं, वो जो काम है वो करीबन अठारह बीस तारीख के बाद आप कर सकते हो। उसमें आपको सफलता मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है। इसके बाद हम चर्चा करेंगे मंगल ग्रह के बारे में। अब ये जो मंगल ग्रह है आपके राशि का सबसे महत्वपूर्ण ग्रह होता है, क्योंकि ये आपका भाग्येश भी है और आपका धनेश भी है, जो कि आपके तृतीय भाव में भ्रमण कर रहा है। और दिनांक तेरह तारीख के बाद ये जो मंगल है वो आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा। तो आपने देखा होगा कि पिछले करीबन चार पांच महीनों में आपका घूमना फिरना ज़्यादा हो रहा है, ट्रैवलिंग ज़्यादा हो रही है, लेकिन काम नहीं बन रहे हैं। मतलब आपकी जो राशि वैसे भी देखा जाए तो मैंने अभी कहा कि थोड़े से लेजीनेस है, तो उससे भी निकल कर आप अगर कोई काम करते हो तो वो काम पूरा नहीं हो रहा है, जिसका जो स्ट्रेस टेंशन थोड़ा आ रहा है। तो ये जो बातें हैं वो इस महीने में काफ़ी मायनों में नॉर्मल होती हुई नजर आएंगी। जैसे कि मंगल आपके तृतीय भाव में भ्रमण कर रहा है तो आपको वो ट्रैवलिंग तो कराएगा, लेकिन आपके काम बनते हुए नजर आएंगे। यहाँ पर एक बात है कि आपके जो भाई बहन होंगे उनके साथ भी आपने देखा होगा कि बहुत बड़ी स्ट्रेस टेंशन आप दोनों में चल रही है, आपके भाई बहनों में और आप में, और वो करीबन पिछले चार पाँच महीने में आपने देखे होंगे। खास करके नवंबर, दिसंबर, जनवरी में, खासकर नवंबर दिसंबर में उसकी जो इंटेंसिटी थी वो काफ़ी थी। तो इस महीने में मतलब मार्च महीने में वो काफ़ी ज़्यादा कम होते हुए नजर आएंगे, नॉर्मल होते हुए नजर आएंगे और चौदह तक पंद्रह तारीख के बाद पूरी तरह से नॉर्मल हो जाएगी। तो जो बहुत आप घूमना फिरना हो रहा था, दौड़ धूप जो हो रही थी, वो काफ़ी मायनों में नॉर्मल होते हुए नजर आएगी, जो कि काफ़ी अच्छी बात होगी। तो कुल मिला के देखा जाए तो मंगल का जो भ्रमण है वो कई मायनों में आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद हम चर्चा करेंगे बुध ग्रह के बारे में। अब ये जो बुध ग्रह है, ये बुध ग्रह आपका चतुर्थेश भी है और आपका सप्तमेश भी है, जो कि आपके व्यय भाव में भ्रमण कर रहा था और दिनांक सत्रह तारीख के बाद ये जो बुध है वो आप ही के राशि में भ्रमण करेगा। तो यहाँ पर आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार होते हैं, आपके घर के जो लोग हैं उनके साथ भी आपकी नहीं ज़्यादा जम रही थी। अब ये जो सभी बातें हैं वो धीरे धीरे इस महीने के करीबन चौदह पंद्रह तारीख के बाद नॉर्मल होते हुए नजर आएगी। डॉक्यूमेंटेशन के बारे में जो भी का, जो भी काम है या फिर आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी मायनों में नॉर्मल होते हुए नजर आएगी। तो जो बुध का भ्रमण है वो भी कई मायनों में अगर देखा जाए तो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। अब हम चर्चा करेंगे सबसे महत्वपूर्ण ग्रह जिसका अनुभव आपने पिछले कई महीनों से ले रहे हैं, जो कि काफी अच्छा है, आपके राशि में जो स्थित गुरु है वो। गुरु आपके राशि का स्वामी भी है, आप ही के राशि में भ्रमण कर रहा है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह अभी मार्गी भी हो चुका है, तो उसके बहुत अच्छे परिणाम आप देखोगे। जो भी महत्वपूर्ण काम है वो आप निपटा लो, चाहे वो लॉन्ग रन में इफेक्ट में हो या फिर आपके सामने कोई बड़ी अगर कोई कैलकुलेशन आपको करना है, शेड्यूल करना है आपके फ्यूचर लाइफ के लिए, क्योंकि देखिए ये जो गुरु है वो अप्रैल में चेंज होने जा रहा है, तो इसके पहले अगर आप कोई काम करते हो, क्योंकि अपॉर्चुनिटी आपको मिलती रहेगी और लेजीनेस वहां पर नहीं दिखाना। जो भी आपको अपॉर्चुनिटी लगती है कि ये मैं कर सकती हूँ, क्योंकि ज़्यादा सिलेक्टिव नहीं रहना। अगर आप ज़्यादा सिलेक्टिव रहते हो, कभी भी हम सोचते हैं कि ज़्यादा अपॉर्चुनिटी आने के बाद या फिर हमारे मन जैसे अगर काम होते हैं तो हम सोचते हैं कि चलो थोड़ा आराम करें या फिर इससे भी कुछ अच्छा अपॉर्चुनिटी आपको आ जाए, तो ऐसे दुविधा में बिल्कुल भी नहीं जाना, फिर आपको प्रॉब्लम हो सकती है। क्योंकि अप्रैल के बाद जैसे ये गुरु आपके राशि से द्वितीय भाव में जा, जाएगा तो ये जो अपॉर्चुनिटी है वो आपको थोड़ी सी कम रहेगी। और, और एक बात भी याद रखना, क्योंकि आपकी जो राशि अभी साढ़े साती में आ गई है पिछले करीबन, मतलब जनवरी के जनवरी से शनि जो है आपको व्यय भाव में मतलब कुंभ राशि में भ्रमण कर रहा है। जनवरी के करीबन अठारह तारीख के बाद वो आ चुका है, तो वो भी एक बात है। तो सबसे आप ऐसे कगार पर हो कि आपको जो भी आपके फ्यूचर के बारे में जो भी आपके मन में ठान ली है, जो भी आपके मन में, मन में किसी भी प्रकार के अगर कोई मैप है तो उस नक्शा है फ्यूचर के बारे में, उसके ऊपर ज़रूर काम करना, क्योंकि जो अच्छा पीरियड है वो ज़्यादा दिन तक नहीं रहता। तो अभी आपका अच्छा पीरियड चालू है, आपका कॉन्फिडेंस भी अच्छा है, आपके काम भी बन रहे हैं, तो लेजीनेस बिल्कुल भी नहीं दिखाना। तो ये जो गुरु है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा, खास करके आपका कॉन्फिडेंस काफ़ी हाई होगा। उसी प्रकार जो गर्भवती महिला है उनके लिए भी ये जो गुरु है वो काफ़ी महत्वपूर्ण शुभ फलदायी साबित होगा। उसी प्रकार जो व्यक्ति रिलेशनशिप में जाना चाहते हैं उनके लिए भी और ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं उनके लिए भी ये जो गुरु है वो काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। जो विद्यार्थी वर्ग है उनके लिए भी ये जो गुरु का भ्रमण है वो शुभ फलदायी साबित होगा, लेकिन आपको अपने एफर्ट देने हैं। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट में डील करते हो तो भी ये जो गुरु है वो काफ़ी ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। जो व्यक्ति विवाह सुख है, जिनके विवाह नहीं हो रहे हैं या फिर होने के कगार पर है, उनके लिए भी ये जो गुरु है वो बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। आपके जो विवाह है वो बनते हुए नजर आएंगे। तो जल्दी जल्दी से काम कीजिए। जैसे मैंने अभी कहा कि ज़्यादा मतलब ये जो अच्छा समय है ज़्यादा दिनों तक नहीं रहने वाला, बस आपको उसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना होगा, क्योंकि आपके लिए जो भाग्य का साथ है वो काफ़ी अच्छे तरीके से मिलता हुआ नजर आएगा। अब हम चर्चा करेंगे शुक्र ग्रह के बारे में। शुक्र जो ग्रह है ये शुक्र ग्रह आप ही के राशि में भ्रमण कर रहा है। दिनांक तेरह तारीख के बाद ये जो शुक्र है वो आपके द्वितीय भाव में भ्रमण करेगा। अब ये जो शुक्र है वो आपके राशि का नंबर एक का अशुभ ग्रह माना जाता है, क्योंकि ये आपका तृतीयेश भी है और ये आपका षष्ठेश भी है। लेकिन इसके बावजूद शुक्र के स्वयं के कुछ ऐसे शुभ गुणधर्म है जिसकी वजह से आपको पैसे के मामले में किसी, किसी भी प्रकार की किल्लत या फिर प्रॉब्लम नहीं आएंगे, लेकिन थोड़ा सा स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा। लेकिन इससे बहुत बड़ी कोई प्रॉब्लम आपको हेल्थ इश्यूज के बारे में नहीं आएंगे, फिर भी थोड़ा सा चौकन्ना रहना आवश्यक होगा। तो ये जो शुक्र का भ्रमण है वो भी आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। जो व्यक्ति जॉबलेस है, जिनको जॉब नहीं मिल रही है, उनके लिए भी ये जो शुक्र है वो जॉब जनरेट जरूर कराएगा। तो ये जो शुक्र का भ्रमण है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद जो मैं अभी बात कर रहा था शनि के बारे में, तो शनि के साढ़े सात जो शनि है वो आपके व्यय भाव में आ चुका है दिनांक अठारह तारीख के बाद, अठारह जनवरी के बाद। तो साढ़े सात की शुरुआत है आपके राशि के लिए। जल्दी जल्दी में ये इफेक्ट नहीं देगा, लेकिन साढ़े सात वैसे भी देखे जाए तो जल्दी जल्दी में इफेक्ट नहीं देते, क्योंकि साढ़े सात सालों तक का समय रहता है। तो साढ़े सात सालों में साढ़े सात साल तो किसी के बुरे नहीं जाते, धीरे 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 वो आपके बुद्धि पर असर करता है और वो जो बात है उसके जो परिणाम है वो आपको बाद में नजर आते हैं, क्योंकि जो भी आप निर्णय लेते हो तुरंत उसके परिणाम नहीं मिलते। जब भी वो परिणाम है, जो भी आप निर्णय लेते हो वो धीरे धीरे अमल में आते हैं। तो उसी प्रकार की शनि की जब जस्ट शुरुआत है, तो इसी वजह से जो मैंने शुरुआत में बात की, अभी आपका सुबह समय है अच्छा चल रहा है, तो जो भी बातें अच्छी जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है वो बात आप हाथ में ले लो, निर्णय ले लो, क्योंकि जैसे ही शनि ज़्यादा एडवांस हो जाएगा, ज़्यादा आगे जाएगा आपके व्यय भाव में, तो फिर वो आपको प्रॉब्लम में ला सकता है। तो इन चीज़ों पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। शनि की शनि जो व्यय भाव में, क्योंकि ये जो शनि है वो आपका लाभेश भी है, व्ययेश भी है, व्यय भाव में भ्रमण कर रहा है, तो आपको पैसे के मामले में लग सकता है कि लोन लिया जाए, कुछ नया किया जाए, तो अब भी समय है, अच्छी तरह से संभल जाओ, जो कि बहुत अच्छी बात होगी। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार उनके स्वास्थ्य के बारे में भी समस्याएं आ सकती है, लेकिन बहुत बड़ी तौर पर ये बातें नहीं होगी। तो जो मैंने बात कर रहा हूं तो थोड़ा सा अपने ऊपर थोड़ा सा फोकस कीजिए, स्वयं के बारे में थोड़ा सा आत्मविश्लेषण करके आगे बढ़ना बहुत महत्वपूर्ण होगा। अब हम चर्चा करेंगे ग्रह योगों के बारे में। ग्रह योगों के बारे में अगर देखा जाए तो दिनांक दो तारीख को शनि बुध की युति होने जा रही है आपके व्यय भाव में। उसी प्रकार गुरु और शुक्र की युति भी होने जा रही है आप ही के राशि में। अब ये जो शनि बुध की युति है वो आपके लिए अशुभ फलदायी हो सकती है, क्योंकि जो बुध है यह बुध आपका सप्तमेश भी है और आपका चतुर्थेश भी है, और जो शनि है वो आपका लाभेश और व्ययेश भी है। सबसे इंपॉर्टेंट बात, आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार होंगे उनके स्वास्थ्य के बारे में समस्याओं का सामना आपको करना पड़ सकता है। उनके साथ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन जिसे हम कहते हैं वो भी हो सकता है, लेकिन स्वास्थ्य के बारे में जो समस्या है आपने वैवाहिक जोड़ीदार जोड़ीदार के स्वास्थ्य के बारे में, तो उसके ऊपर थोड़ा सा आपको फोकस करना होगा। उसी प्रकार गुरु और शुक्र की जो युति है वो भी आप ही के राशि में भ्रमण कर रहा है। आपके लिए पैसे के बारे में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है कि थोड़ा सा स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा, लेकिन उसके जो परिणाम होंगे वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होंगे। मतलब बहुत मतलब इस महीने की शुरुआत में <clears throat> आप बहुत ज़्यादा थोड़ा सा अधिभौतिक सुख के अधीन हो सकते हो। उसी प्रकार दिनांक 11 तारीख को हर्षल और बुध का लाभ योग होने जा रहा है, मंगल और शुक्र का भी लाभ योग है। तो हर्षल जो कि आपके द्वितीय भाव में, उसके साथ व्यय भाव का जो बुध है वह लाभ योग करने जा रहा है। मंगल शुक्र का भी लाभ योग होने जा रहा है। शुक्र जो कि आपके व्यय आप ही के राशि में भ्रमण कर रहा है और जो मंगल आपके तृतीय भाव में भ्रमण कर, कर रहा है, दोनों का लाभ योग होने जा रहा है। वो काफ़ी अच्छी बात होगी, आपको भाग्य का साथ काफ़ी अच्छे तरीके से मिल सकता है। आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। तो मंगल शुक्र का जो लाभ योग है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। अब यहाँ पर और एक बात है कि मे बी आपके लिए कुछ नए अपॉर्चुनिटी वगैरह आ सकती है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, नई रिलेशनशिप बनाने के लिए भी ये जो मंगल शुक्र का लाभ योग आपके तृतीय और आपके राशि में होने जा रहा है, जो कि आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा, तो आपके लिए ऑप्शन मिल सकते हैं। उसी प्रकार दिनांक 14 तारीख को नेपच्यून और मंगल का केंद्र योग भी होने जा रहा है। अब ये जो नेपच्यून आप ही के राशि में भ्रमण कर रहा है, जो मंगल आपके केंद्र, आपके चतुर्थ भाव में, केंद्र भाव में भ्रमण कर रहा है, दोनों का केंद्र योग होने जा रहा है। घर के जो पुरुष वर्ग होंगे उनके स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा सा ध्यान दीजिए, उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर मतभेद हो सकते हैं, बस इसके ज़्यादा कोई परिणाम आपको देखने नहीं मिलेंगे। उसी प्रकार नेपच्यून और रवि की युति होने जा रही है आपके द्वितीय, आप ही के, आपके द्वितीय भाव में। अब ये जो रवि है खास करके आपका षष्ठेश है, तो यहाँ पर थोड़ा सा आपके जो स्पेंडिंग रहेगा, आपके जो खर्चे रहेंगे उसके ऊपर ध्यान दीजिए। और इम्पोर्टेंट बात, जो जो इन्वेस्टमेंट रहेंगी उसके बारे में भी आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा, क्योंकि ये जो नेपच्यून और रवि की जो युति आपके द्वितीय भाव में होने जा रही है वो आपकी ध्यान जो है वो भटका सकता है। तो इन्वेस्टमेंट के बारे में थोड़ा सा ध्यान दीजिए। स्वास्थ्य के बारे में समस्याएं भी हो सकती है। दिनांक 15 तारीख को ये योग नेपच्यून रवि की जो युति है वो होने जा रही है। दिनांक 16 तारीख को मंगल और रवि का केंद्र योग होने जा रहा है। नेपच्यून और बुध की युति भी होने जा रही है। अब ये जो रवि जो कि आपके आप ही के राशि में भ्रमण करेगा, उसके साथ आपके चतुर्थ भाव का जो मंगल है वह केंद्र योग करने जा रहा है। तो घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार होती रहेगी। हालांकि इसके बहुत बड़े परिणाम आपको देखने नहीं मिलेंगे, लेकिन बुध और नेपच्यून की जो युति है आप ही के राशि में होने जा रही है। यहाँ पर आपके बुद्धि पर थोड़ा सा problem problem in the sense थोड़े से मिसअंडरस्टैंडिंग वगैरह हो सकती है, जो कि आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ थोड़े से होने की संभावना है। बस ये बस वही बात है, थोड़ा सा कूल एंड कलेक्ट रही है। उसी प्रकार दिनांक सत्रह तारीख को रवि बुध की युति होने जा रही है और मंगल बुध का केंद्र योग भी होने जा रहा है। आप ही के राशि में रवि बुध की युति होगी जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी भी हो सकती है। खास करके आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छे अपॉर्चुनिटी आपको आ सकते हैं, कुछ नए आइडियाज आ सकते हैं। अगर आप जॉबलेस है तो जॉब मिल सकता है, अगर आप कोई बिजनेस करते हैं तो बिजनेस आइडिया नए आ सकते हैं जो कि पॉजिटिव हो सकते हैं, उसके बारे में आप निर्णय भी ले सकते हैं। उसी प्रकार बुध और मंगल का केंद्र योग भी होने जा रहा है तो घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। उसी प्रकार दिनांक 28 तारीख को गुरु और बुध की युति होने जा रही है आप ही के राशि में। अब ये जो पर्टिकुलर एस्पेक्ट है वो आपके लिए काफी महत्वपूर्ण है। जो गुरु और बुध ये जो दोनों ग्रह है वो आपके केंद्र स्थान के अधिपति है, मतलब आपका दशमेश और आपके राशि का स्वामी चतुर्थ सप्तमेश की जो युति है वो आप ही के राशि। तो जो भी प्रॉब्लम थोड़े बहुत बंद रहे थे आपके घर के जो लोग हैं उनके साथ, आपने, आपने सुना भी होगा, तो वो काफ़ी मायने में नॉर्मल होते हुए, हुए नजर आएंगे आपके घर के जो लोग हैं उनके साथ, और आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके उनके साथ आपकी जो रिलेशनशिप है वो काफ़ी स्ट्रांग होते हुए नजर आएगी और उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। तो ये जो बात है गुरु और बुध की जो युति तीस तारीख को अट्ठाईस तारीख को होने जा रही है आपकी राशि में, वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगी। उसी प्रकार दिनांक तीस तारीख को शनि और मंगल का केंद्र योग होने जा रहा है। शनि जो कि आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा, उसके साथ जो मंगल आपके चतुर्थ भाव में है, दोनों का त्रिकोण योग होने जा रहा है। घर के जो लोग हैं उनके साथ इंटरेक्शन अच्छे हो सकते हैं, उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मतलब दिनांक तीस तारीख को शुक्र और हर्षल का केंद्र योग होने जा रहा है आपके द्वितीय भाव में। अब ये जो एस्पेक्ट है वो आपके लिए थोड़ा बहुत प्रॉब्लमेटिक हो सकता है, खास करके पैसे के मामलात में आपको थोड़ा देखना होगा कि पैसे आपके अनवांटेड पैसे खर्चे हो सकते हैं। तो इस प्रकार की इन्वेस्टमेंट के ऑप्शंस या फिर ऐसे कभी कभी होता है कि थोड़ा रिस्क लेके हम ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं, तो उसके पीछे बिल्कुल भी नहीं जाना है। ये बात जान लीजिए, क्योंकि ये जो शनि हर्षल की जो युति आपके द्वितीय भाव में होगी वो आपका ध्यान भटका सकती है। उसी प्रकार इस महीने की जो पूर्णिमा है वो सात तारीख को है, जो अमावस है वो इक्कीस तारीख को है। पूर्णिमा और अमावस के दिन रविचंद्र का जो आकर्षण होता है पृथ्वी के प्रति वो काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है। इस वजह से हमारी जो भावनाएं हैं वो थोड़ी थोड़ी तीव्रतम होती हैं और भावना में अगर आप भावनाएं आपकी जो भावनाएं हैं वो ज़्यादा तीव्रतम होगी तो आपके जो निर्णय है वो चूक सकते हैं। तो इसके पीछे नहीं जाना, मतलब पूर्णिमा और अमावस के दिन किसी भी प्रकार के बड़े निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर जो बहुत सारे ग्रह है वो आप ही के राशि में जमा है और आपके व्यय और आप ही के राशि में। तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात आपके लिए ये बहुत गोल्डन पीरियड है आ, मार्च महीने का। जो निर्णय लेने हैं वो आपको इसी महीने में लेने हैं। आपके भविष्य के बारे में आने वाले चार पाँच सालों के भी अगर होते हैं लॉन्ग रन इफेक्ट में अगर आप देखते हो तो आपके मन में इसके बारे में पूरी तरह से ग्राउंड भी तैयार होगा होगा कि या फिर आपके आपने उस पर उसके ऊपर वर्कआउट भी किया होगा कि किस प्रकार से फ्यूचर जो है वो आपको करना है। तो अभी जैसे कि समय अच्छा है, आप इसके बारे में निर्णय ले सकते हो, क्योंकि दो तीन महीने के बाद का जो सिनारियो है, जो जो पूरा, जो पूरी परिस्थिति है वो चेंज हो सकती है, आपके अपोज में जा सकते हैं, जब से कि अभी वो फेवर में है, आपके लिए अच्छी है, शुभ है, लेकिन दो तीन महीने के बाद जो बातें हैं वो थोड़ी अलग से हो सकती है। तो ध्यान रखिए, ये जो महीना है वो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आप इस महीने में जो निर्णय है जो कि आपके फ्यूचर के बारे में हो आप ले सकते हैं, उसके बारे में अपॉर्चुनिटी काफ़ी अच्छी आएगी, आएगी और वो जो निर्णय है, है वो प्रत्यक्ष रूप में आप इम्प्लीमेंट भी कर सकते हो। बस इसी के ऊपर आपको थोड़ा ध्यान देना होगा। तो दोस्तों ये था मीन राशि का मार्च 2023 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।